नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं जो आपकी कास्ट सर्टिफिकेट होती है उनसे रिलेटेड। मेरे पास जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपके डॉक्यूमेंट्स आ रहे हैं, तो जो क्वेरीज में से बच्चे पूछ रहे हैं वो सारी मैं आज एक बिहार गवर्नमेंट के अंडर ओबीसी की सर्टिफिकेट है उसको लेके आपको एक्सप्लेन करूंगा। देखिए, पहले तो जो भी आपका स्टेट होगा वो यहाँ पे लिखा होगा बिहार, दिल्ली, हरियाणा, कोई दिक्कत नहीं है, वो स्टेट की नहीं मानी जाएगी। काफी लोग इसको लेके कंफ्यूज हैं कि भैया हमारे में तो बिहार सरकार लिखा है तो स्टेट की है क्या? ये स्टेट लेवल की नहीं है, जो भी स्टेट बनाएगा वो अपना नाम यहाँ पे लिखेगा ही। भारत सरकार की सेवाओं में नियुक्ति हेतु अगर ये लिखा हुआ है तो वो सेंटर की आपकी ओबीसी सर्टिफिकेट है। भारत सरकार या फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया लिखा हुआ है तो ये आपकी सेंटर की सर्टिफिकेट है। इस पे आप टेंशन मत लेना कि मेरी स्टेट की है या सेंटर की। अगर इंडियन गवर्नमेंट या भारत सरकार लिखा हुआ है तो वो आपकी सेंटर की मानी जाएगी। जब आप पोर्टल पे लॉगिन कर रहे हैं तो वहां पे ये पूछ रहे हैं कि किसने इशू किया है, इशूइंग अथॉरिटी कौन है। तो कार्यालय का नाम आंचल कार्यालय सुपोला है। आंचल कार्यालय मतलब बिहार में सर्कल ऑफिसर आप लिख देंगे, सर्कल ऑफिसर और सुपोला जो भी आपका ये आगे का जो नाम है वहां का वो लिख देंगे आप कहाँ का कार्यालय है। उसके बाद बच्चे पूछ रहे हैं भैया हमारी प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या क्या है, सर्टिफिकेट नंबर क्या है। तो सर्टिफिकेट नंबर आपका ये है, इस सर्टिफिकेट में एसआर नंबर भी हो सकता है आपका, कहीं कहीं पे मैं देख रहा हूं राजस्थान हरियाणा में एसआर नंबर के आगे जो भी लिखा हुआ है वो आप वहां पे लिख देंगे। I hope ये चीज क्लियर होती है। उसके बाद आपको एक चीज और मैच करनी है, स्टेट की है सेंटर की है, तो उसमें आप ये देख सकते हैं gazette of under the Indian gazette ऐसे करके लिखा होगा। इसमें लिखा होगा भारत सरकार के राजपत्र के असाधारण गैजेट के भाग एक में, तो उसमें इंडियन गवर्नमेंट का गैजेट ऐसे करके इंग्लिश वाले में लिखा होगा, तो आप वो भी देख करके मैच कर सकते हैं। यहां से भी आपको समझ आ जाएगा कि ओबीसी स्टेट की है या सेंटर की है। बाकी ईडब्ल्यूएस में ना कोई स्टेट सेंटर होता है, ना फिर आपका एसटीएससी में कोई स्टेट सेंटर होता है, वो सबके लिए एक ही होती है, तो उसको लेकर के आप कंफ्यूजन में नहीं आएंगे। उसके बाद नेक्स्ट आपको ये देखना है कि आपकी सर्टिफिकेट अगर ओबीसी की है तो वहां पे क्रीमी लेयर में नहीं है, क्रीमी लेयर के अंतर्गत नहीं आते हैं, ये आपको लिखना है। उसके बाद आपको डेट आप चेक कर लेनी है कि ये 31 मार्च 2022 के बाद बनी हुई है या नहीं बनी हुई, 31 मार्च 2022। I hope this is clear. Next आपको सेल्फ अटेस्ट कैसे करना है, इस लड़के ने बढ़िया कर रखा है, सेल्फ अटेस्टेड लिख करके आपको यहाँ पे अपना साइन कर देना है, ठीक है। ये साइन मैंने काट दिया है तो आपको अपना साइन कर देना है, ये आपकी चल जाएगी। सो फ्रेंड्स, I think ये वीडियो काफी लोगों को हेल्प करने वाली है क्योंकि हर किसी की यही क्वेरी आ रही है। तो मैंने इस वीडियो में आपको अच्छे से समझाया है। अगर आपको समझ आ गया है तो अच्छी बात है, नहीं आया है तो वीडियो के कमेंट्स में पूछ सकते हैं, या फिर किसी और डॉक्यूमेंट रिलेटेड आपकी क्वेरी है, किसी और दूसरे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, तो आप dubuddy ऐप पे हमारे पास सेंड कर सकते हैं आपके डॉक्यूमेंट्स, हम वेरीफाई करके बता देंगे सही है या नहीं है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। dubuddy ऐप में आपको कॉलेज प्रेफरेंस लिस्ट भी मिल जाएगी, पर्सनल काउंसलिंग भी अवेलेबल है और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं जो DU के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और DELHI UNIVERSITY से related important information and updates के लिए dubuddy channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।